हेलो स्टूडेंट्स, आज हम practice set 34 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन दिया है subtract the second expression from the first, यानी ये जो सेकंड एक्सप्रेशन दिया हुआ है इसको हमें सब्ट्रैक्ट करना है फर्स्ट एक्सप्रे-, फर्स्ट एक्सप्रेशन में से। देखो किस प्रकार से करना है, four x y minus nine z minus three x y minus sixteen z, दोनों को क्या है बच्चों, ब्रैकेट है। अभी ये सेकंड सेकंड एक्सप्रेशन है, इसके पहले क्या दी हुई है, सब्ट्रैक्शन के साइन दी हुई है। जब ये ब्रैकेट खुल जाएगी तो इसका साइन चेंज हो जाता है। देखो किस प्रकार से होगा, four x y minus nine z minus three x y, यहाँ पे माइनस था तो यहाँ पे प्लस बन गया, प्लस सिक्सटीन जेड, इस प्रकार से। देखो अभी लाइक टर्म जो है उनको पास में लाते हैं, four x y minus three x y minus nine z plus sixteen z, इस प्रकार से। तो फोर माइनस थ्री किया तो वन एक्स वाई, अभी यहाँ पे माइनस नाइन प्लस सिक्सटीन, तो माइनस नाइन प्लस सिक्सटीन किया तो plus seven, sorry plus seven z, इस प्रकार से। तो वन एक्स को ही किस कैसे राइट डाउन कर सकते हैं हम, x y plus seven z, ये बन गया इसका answer, x y plus seven z. Second देखते हैं, यहाँ पे फर्स्ट एक्सप्रेशन में से हमें सेकंड एक्सप्रेशन माइनस करना था, इसलिए पहले फर्स्ट एक्सप्रेशन को राइट डाउन किया minus second expression write down कर लिया इस प्रकार से। अभी सेकंड एक्सप्रेशन के बाहर माइनस साइन है, इसलिए सेकंड एक्सप्रेशन की ब्रैकेट जब खुल जाएगी तो ये जो साइन है वो चेंज हो जाएंगे। देखो इस प्रकार से चेंज हो रहे हैं, four y plus seven z minus x minus two y minus three z, इस प्रकार से। यहाँ पे प्लस था माइनस हो गया, यहाँ पे प्लस था ये माइनस हो गया। अभी लाइक टर्म जो है उसको पास में लाते हैं, फाइव एक्स माइनस एक्स ये लाइक टर्म बन गई, plus four y minus two y ये भी लाइक टर्म बन गई, plus seven z minus three z ये भी लाइक टर्म बन गए। अभी five x minus one x किया तो एक्स बन गया, यहाँ पे फाइव माइनस वन था तो यहाँ पे फोर, यानी five x minus one x का मतलब हुआ वन एक्स, यानी five x minus one x किया तो फोर एक्स। यहाँ पे four y minus two y तो फोर माइनस टू किया तो two y plus seven minus three किया तो फोर और ये जेड उसको लगाया जेड। थर्ड एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पे फर्स्ट ब्रैकेट और सेकंड ब्रैकेट दी हुई है। जब हम सेकंड ब्रैकेट को ब्रैकेट जब निकालते हैं तो उसके साइन चेंज हो जाएंगे। देखो इस प्रकार से पहले ब्रैकेट में डाल लेते हैं, इस प्रकार से first expression minus second expression करना है हमें, तो first expression minus second expression write down कर लिया इस प्रकार से। अभी हमें ये जो ब्रैकेट है उसके बाहर माइनस साइन है, इसलिए ये जो ब्रैकेट जब खुल जाएगी तो क्या हो जाएगा, ये जो साइन है वो साइन चेंज हो जाएगी इस प्रकार से। Fourteen x square plus eight x y plus three y square minus twenty six x square, यहाँ पे माइनस था तो प्लस बन गया एट एक्स वाई, यहाँ पे माइनस था तो प्लस बन गया सेवनटीन वाई स्क्वायर, इस प्रकार से। अभी ये हो जाने के बाद हमें क्या करना है बच्चों, जो लाइक टर्म है उसको पास में लाएंगे। यहाँ पे fourteen x square Minus twenty six x square like term है। उसी प्रकार से प्लस एट एक्स वाई और ये eight x y like term है, plus three y square plus ये seventeen y square like term है, इसलिए दोनों को पास में लाया। अभी fourteen x square minus twenty twenty six x square करना है, तो फोर्टीन में से ट्वेंटी सिक्स नहीं जा रहे, तो क्या करेंगे, ट्वेंटी सिक्स में से फोर्टीन को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। सिक्स माइनस फोर किया तो टू, टू माइनस वन किया तो वन, लेकिन ट्वेंटी सिक्स को साइन थी माइनस, इसलिए यहाँ पे माइनस साइन, यहाँ पे x square plus eight x y plus eight x y किया तो sixteen x y plus three plus seventeen किया तो ट्वेंटी वाई स्क्वायर। ये बन गया इसका आंसर। फोर्थ नंबर का देखते हैं, यहाँ पे भी ब्रैकेट दिए हुए, पहले first expression minus second expression करना है तो राइट डाउन किया, माइनस सेकंड एक्सप्रेशन इस प्रकार से राइट डाउन किया। ये हो जाने के बाद हमें क्या करनी है, उसकी ब्रैकेट को खोलना है। फर्स्ट एक्सप्रेशन राइट डाउन किया। अभी यहाँ पे ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है तो माइनस साइन और ब्रैकेट की जो अंदर की साइन थी वो चेंज हो जाएगी, यानी sixteen x square plus seventeen x y. अभी यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे माइनस सिक्सटीन एक्स स्क्वायर ये लाइक टर्म है इसलिए इसको पास पास में लाया, plus seventeen x y, seven x y plus seventeen x y दोनों को पास पास में लाया। उसके बाद बचा सिर्फ प्लस सिक्सटीन वाई स्क्वायर। अभी six x, six x square minus sixteen x square करना है तो सिक्स में से सिक्सटीन नहीं जाते, इसलिए सिक्सटीन माइनस सिक्स किया तो टेन, लेकिन सिक्सटीन को साइन थी माइनस इसलिए यहाँ पे निगेटिव साइन और x square plus seventeen plus seven किया तो twenty four x y plus sixteen y square. ये जो था इसको कोई भी लाइक टर्म नहीं थी इसलिए यहाँ पे plus sixteen y square. Fifth number का एग्जाम्पल देखते हैं। Four x plus sixteen z write down किया, उसको first bracket minus nineteen y minus fourteen z plus sixteen x इस प्रकार से राइट डाउन किया, क्योंकि हमें फर्स्ट एक्सप्रेशन में से सेकंड एक्सप्रेशन सब्ट्रैक्ट करना था। तो अभी ब्रैकेट को सॉल्व करते हैं, सिक्सटीन जेड ये वाली राइट डाउन की माइनस, अभी यहाँ पे ब्रैकेट जब खुल जाएगी तो अंदर की जो साइन है वो चेंज हो जाती है इस प्रकार से, nineteen y plus fourteen z minus sixteen x, यहाँ पे माइनस था प्लस बन गया, प्लस था यहाँ पे माइनस बन गया। अभी लाइक टर्म को पास में लाते हैं, four, four x minus sixteen x plus sixteen z plus fourteen z minus nineteen y. Nineteen y को कोई भी लाइक टर्म नहीं है इसलिए उसको लास्ट में राइट डाउन किया। अभी फोर माइनस सिक्सटीन किया तो नहीं हो रही, तो सिक्सटीन माइनस फोर किया तो ट्वेल्व, सिक्सटीन को साइन थी माइनस इसलिए यहाँ पे minus sign x, sixteen plus fourteen किया, six plus four ten, zero carry one, one plus one two plus one three, thirty z minus nineteen y. इस प्रकार से इसको हमने सॉल्व किया। आज हमने practice set 34 देखा। यदि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो please like share and subscribe. Thanks for watching this video.